तो सीईटी एग्जाम से पहले मुझे कुछ आपको इंपॉर्टेंट बातें बतानी है। तो सबसे पहले तो ये है कि HSSC ने एक helpline number जारी किया है। अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत आती है, जैसे कि अभी हमें डाउनलोड करने हैं अपने एग्जामिनेशन सेंटर की स्लिप, उसमें अगर आपको कोई दिक्कत आती है, या फिर जब आज एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे तब आपको कोई दिक्कत आती है, तो उसके लिए helpline number जारी किया है। ऊपर आप देख सकते हैं one eight double zero five seven two eight double nine seven पर सुबह आठ से रात के ग्यारह बजे तक आप संपर्क कर पाएंगे। तो ये आप नोट कर लीजिए। इसके अलावा नेगेटिव नेगेटिव मार्किंग नहीं की जाएगी, इसके इसलिए कोई प्रश्न नहीं भी आए तो पांचवा विकल्प जरूर भरना होगा। तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। अगर आप एक भी ऑप्शन नहीं भरते हैं, पांच ऑप्शन होंगे आपके पास, अगर आप एक भी ऑप्शन नहीं भरते हैं तो 0.95 मार्क्स आपके काट लिए जाएंगे। वैसे कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है, अगर आप कोई भी ऑप्शन नहीं भरेंगे तब आपके 0.95 मार्क्स काट लिए जाएंगे। इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि पहले चार ऑप्शंस में से कोई एक जरूर भरें, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग तो है नहीं, इसलिए आप कोई ना कोई जो है ऑप्शन जरूर सेलेक्ट करें। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, अगर आपने एक भी ऑप्शन नहीं भरा तो हर प्रश्न के 0.95 नंबर कटेंगे, इस बात का आपको ध्यान रखना है। और इससे पहले भी मैं वीडियो के माध्यम से बता, बता चुका हूं आज सुबह आपको कि अगर आपको अपनी सेंटर की स्लिप डाउनलोड करनी है तो H S S C R E C double two dot Samarth dot A C dot in पर आप जाकर डाउनलोड कर सकते हैं और अकॉर्डिंगली आप प्लान कर सकते हैं कि कहाँ पर कैसे आपको जो है अपने सेंटर तक पहुँचना है। अब बात करते हैं कि जैसा सरकार ने कहा था और HSSC के चेयरमैन साहब ने भी कहा था कि आपके कोई भी बस का जो किराया है नहीं लगेगा और आप ऑनलाइन बुकिंग करवा सकेंगे, उसके संबंधित भी कुछ खबर आई हुई है। बस में सीट बुकिंग के लिए पोर्टल भी परीक्षार्थी को मैसेज भेजकर ही बताया जाएगा। तो जैसा कि मैंने अभी गूगल पे सर्च किया था तो कोई भी ऑनलाइन वेबसाइट हरियाणा रोडवेज़ की नहीं चल रही है, तो इसके लिए भी आपके पास मैसेज आ जाएगा कि कैसे आप ऑनलाइन बुकिंग कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं, वैसे भी तीन ही दिन बचे हैं, अब देखते हैं कि क्या करती है सरकार। लेकिन अखबार में आप देख सकते हैं राइट हैंड साइड में क्या लिखा है, बड़ी परेशानी, अगर 50% अभ्यर्थी भी बस, बसों से गए तो इन्हें समय पर पहुंचाना ही बहुत बड़ी चुनौती हो जाएगी सरकार के लिए, ऐसा खुद सरकार मान रही है। तो आप देख सकते हैं कि बहुत बड़ी जो है एक चैलेंज है सरकार के लिए, क्योंकि अभी तक तो पोर्टल भी लॉन्च नहीं हुआ है जिससे आप ऑनलाइन बुकिंग करवा पाएंगे। तो ये थी कुछ अपडेट्स जो मुझे आपको देनी थी। तो आप अपने सेंटर की जो है स्लिप डाउनलोड कर लें और अकॉर्डिंगली प्लान कर लें जल्द से जल्द कि कैसे आप अपने सेंटर पर पहुंचेंगे। और वैसे भी सरकार जो है अपने लेवल पर जो है कोशिश कर रही है, रात्रि विश्राम के लिए धर्मशालाओं की सूची बना रही है और परिवहन के जो छोटे शहर हैं, छोटे शहरों के लिए भी स्पेशल बसें, बसें चला रही हैं। लेकिन आप भी अपने लेवल पर एफर्ट्स करें कि अकॉर्डिंगली प्लान कर लें। इसलिए सरकार ने जो है आपके जो सेंटर है पहले बता दिए हैं, एडमिट कार्ड अभी डाउनलोड का लिंक नहीं भी आया है, उससे पहले ही आपको सेंटर बता दिए हैं, क्योंकि बहुत सारे छात्र, लगभग साढ़े ग्यारह लाख छात्र जो है पूरे हरियाणा से और आउट ऑफ स्टेट से भी जो है इस परीक्षा को देंगे, तो उस वक्त हो सकता है बहुत ज़्यादा भीड़ हो जाए। तो आप अब से ही, अभी से ही प्लानिंग कर लें कि कैसे आपको अपने सेंटर पर पहुंचना है, कैसे आपको ठहरना है, कहाँ ठहरना है, इन, इन सब चीज़ों की प्लानिंग कर लें।
आपने पहले भी देखा होगा कि HSSC के एग्जाम जब होते थे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होती थी। पहले जब 5000 वैकेंसी निकली थी क्लर्क की, तभी जब इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम हो गई थी। दो दिन पहले भी जो है सारे जितने होटल्स थे और धर्मशालाएँ थी सारे बुक थी। तो आप सोच सकते हैं कि अब की बार क्या प्रॉब्लम हो सकती है। तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि पहले ही आप अपनी प्लानिंग कर लें।